नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं kargawal misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। आज हम बात करेंगे लाइब्रेरी ग्रेड यानी कि अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा हाल ही में आयोजित परीक्षा लाइब्रेरी ग्रेड थर्ड का जो पेपर यहाँ पे हुआ है उसकी डिस्कस अपन इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं। अगर पेपर की बात करें तो यहाँ पे 150 क्वेश्चन टोटल यहाँ पे रहे, इसमें 50 क्वेश्चन जो है राजस्थान जीके के थे और 100 क्वेश्चन जो थे वो यहाँ पे टेक्निकल यानी कि लाइब्रेरी साइंस के क्वेश्चन यहाँ पे अपन इसमें बात करेंगे वो सिर्फ यहाँ पे राजस्थान जीके के क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियोज़ को। अगर इस एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पे 19 सितंबर 2020 यानी कि आज यहाँ पे सुबह 11 से लेकर 2 बजे के बीच में ये आय, आय, इसका परीक्षा का आयोजन यहाँ पे किया गया है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की अपने यहाँ पे बात करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे आ चुका है कि पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे राजस्थान के कौन से शासक अपनी रियासत को एक मात्र एक स्वतंत्र इकाई यहाँ पे रखना चाहते थे। इसके राइट आंसर की अगर बात करें तो महाराजा हनुमंत सिंह इसके राइट आंसर है। सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे कालीबाई राजस्थान के किस आंदोलन से संबंधित थी, तो यहाँ पे रास्तापाल इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट अगर बात करें तो राजस्थान में पावड़ा का मतलब यहाँ पे क्या होता है, तो उसका राइट आंसर की अगर बात करें तो यहाँ पे इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है मेरे को। यहाँ पे इसका राइट आंसर मेरे हिसाब से यहाँ पे लोक कथा है। अगर आपको इससे अच्छा इसमें राइट आंसर लग रहा है तो आप लोग यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ तो साधु सीताराम यानी साधु सीताराम राजस्थान के किस किसान आंदोलन से संबंधित थे, तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर जो है वो बिजोलिया किसान आंदोलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो यहाँ पे गुर्जर प्रतिहार वंश के किस शासक ने अपनी राजधानी मंडोर से मेड़ता स्थानांतरित की, इसका राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे नागभट्ट फर्स्ट जो थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे कौन से पॉलिटिकल एजेंट्स जोधपुर में अठारह सौ सत्तावन के विलप में मारे गए थे, जो इसका राइट आंसर जो है वो मैक के मोशन जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो शामूगढ़ के युद्ध में दारा की पराजय का समाचार मिलते ही किस राजपूत शासन ने औरंगजेब की अधीन अधीनता यहाँ पे स्वीकार की थी, तो राजा मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा यहाँ पे है। इसमें भी थोड़ा कंफ्यूजन है मेरे को। नेक्स्ट अगर बात करें तो खेजड़ी का पेड़ किस किससे संबंधित है, तो यहाँ पे गोगाजी देवता हैं उनसे इनका संबंध है। मेवाती बोली कहाँ बोली जाती है राजस्थान में, तो अलवर जिले में ये बोली यहाँ पे बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन की यहाँ पे किस त्यौहार पर घूमर नृत्य का आयोजन यहाँ पे राजस्थान में होता है, तो मैं बता दूं आपका गणगौर जो है वो उसका ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे जीवन कुटीर के गीत निम्न में से किसके द्वारा यहाँ पे लिखे गए हैं, यानी किसके द्वारा लिखा गया है, तो हीरालाल शास्त्री जो कि जयपुर के हैं उनके द्वारा यहाँ पे लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे संत दरियाव जी रामस्नेही संप्रदाय के किस शाखा के प्रवर्तक यहाँ पे हैं, तो इसका राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे खेड़ जो है सॉरी रेण जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर थर्टीन के, तो यहाँ पे निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला कानन मेला से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर की अगर बात करें तो यहाँ पे बाड़मेर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलें क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन से जिले में भीमलाट विजय स्तंभ है, यानी कि बयाना यानी कि भरतपुर में इसका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमीर रासो के अनुसार रणथंभौर किले का प्रारंभिक नाम क्या था? तो इसका ऑप्शन नंबर ए है, यानी रणथंभपुरा इसका नाम था। वनस्थली विद्यापीठ का संबंध जो है नारायणी देवी थे, देवी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जोधपुर के मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसके द्वारा यहाँ पे करवाया गया था? राव जोधा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है देश हितैषिणी सभा का स्थापना दिवस जो है वो कब है? तो इसका राइट आंसर की अगर बात करें तो इसके राइट आंसर की दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में है क्वेश्चन नंबर 19, राजपूत राज्यों से संधि करने वाला अंग्रेजों की तरफ से पहला अधिकारी कौन था? तो यहाँ पे मैट कॉफ जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 20, संयुक्त राजस्थान का प्रथम प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे गणेश्वर सभ्यता जो है वो किससे संबंधित है, किस काल से? तो यहाँ पे पूरा पाषाणी काल, हालांकि इसमें ताम्र पाषाण काल इसका राइट होना चाहिए था लेकिन यहाँ पे नहीं है, तो मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर डी इसके लिए ठीक रहेगा। नेक्स्ट राज प्रशस्ति का रचना किसके द्वारा यहाँ पे की गई? रणछोड़ दास इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे अलबख्शी ख्याल राजस्थान के कौन से जिले में प्रचलित नाट्य लोक नाट्य शैली है? तो यहाँ पे चित्तौड़गढ़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे मूसी महारानी की छतरी कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे अलवर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 में बात करें तो जयपुर चित्रकला शैली को शैली का श्रवण काल जो है, श्रवण काल जो है किस शासक के काल में माना जाता है? तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे सवाई जयसिंह जो है इसके श्रवण काल माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 26 की बात करेंगे, 26 की बात करेंगे तो निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय पार्क वन्य जीव अभ्यारण्य से में सबसे बड़ा है यहाँ पे? तो इसका राइट आंसर जो है वो सरिस्का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भीखाबाई सागवाड़ा नहर जो है वो डूंगरपुर से यहाँ पे संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे राजस्थान राजस्थान में सर्वाधिक फेल्सफेयर कहाँ होता है, यानी इसका राइट आंसर जो है वो अजमेर हो जाएगा, अजमेर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट बात करें राजस्थान में केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र कौन से स्थान पर स्थित है? अविकानगर में यहाँ पे स्थित है। क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करें तो राष्ट्रीय मरु उद्यान राजस्थान को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर जो है वो जीवाश्म पार्क के नाम से यहाँ पे इसको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपको मैच करना है जिसमें यहाँ पे कुछ नदी दी हुई है और सहायक नदी यहाँ पे दी हुई है। तो चलिए इसकी बात करते हैं, यहाँ पे लूनी नदी की बात करें तो यहाँ पे सुकड़ी से सहायक नदी जो है वो सही है। चंबल की बात करें तो बनास, बनास की बात करें तो यहाँ पे बेड़च है और माही में की बात करें तो ये इसकी यहाँ पे गलत है। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे दिख पा रहा होगा अर्ध शुष्क पूर्व मैदानी कृषि जलवायु उपखंड में सम्मिलित है कौन सा जिला? तो अब मैं आपको बता दूं जयपुर, अजमेर, दौसा, टोंक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 33 की बात करें तो गजनेर लिफ्ट नहर का नया नाम क्या है? तो यहाँ पे पन्ना लाल बारूपाल इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस की बात करें तो यहाँ पे राजस्थान के आंतरिक प्रवाह तंत्र में निम्नलिखित में कौन सी नदी शामिल यहाँ पे नहीं है? तो शोता जो है वो यहाँ पे कोई नदी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की बात करेंगे, थर्टी फाइव की बात करें तो रातानाडा एयरपोर्ट यानी कि हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो जोधपुर में स्थित है। नेक्स्ट अगर बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा जो है सुमेलित सुमेलित नहीं है? तलवारा की बात करें तो यह गंगानगर से संबंधित नहीं है, नक्की सिरोही से संबंधित है, गढ़सीसर जैसलमेर से है, उमेद सागर यहाँ पे जोधपुर से है, तो पहला ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे है वंशधारा पहाड़ी कौन से अभ्यारण्य में स्थित है? तो यहाँ पे मेरे हिसाब से यहाँ पे बंद बरेठा होना चाहिए, लेकिन मुझे इसमें कंफ्यूजन है, तो आप लोग उसको राइट आंसर देके यहाँ पे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो थर्टी एट की यहाँ पे भारत में राष्ट्रीय शुष्क बागवानी जो अनुसंधान केंद्र है वो कहाँ स्थित है राजस्थान में? तो इसका राइट आंसर की बात करें तो है बीकानेर में इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें कौन से राष्ट्रीय उद्यान वन जीव अभ्यारण्य में जोगी महल यहाँ पे स्थित है? तो यहाँ पे रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो है सवाई माधोपुर में, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में अपन चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी, जिसमें आपसे पूछा है राजस्थान में मूंग मूंगफली जो है किस फसल के लिए कौन से सर्वश्रेष्ठ मृदा का उपयोग यहाँ पे किया जाता है? पीली इसके लिए राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट अगर बात करें तो बर्बरी का बर्बरी एक प्रजाति है, तो यहाँ पे भेड़ बकरी से मेरे हिसाब से यहाँ पे राइट आंसर इसका बकरी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चंस की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे फेल्सफॉर जो है, फेल्सफार जो है खनिज कौन सी चट्टान में यहाँ पे पाया जाता है? पेगमेटाइट इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट उत्तर पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे अजमेर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 44 की बात करें तो यहाँ पे मरुस्थलीकरण के विस्तार में संरक्षण की कौन सी तकनीकी सबसे उपयुक्त यहाँ पे मानी गई है? तो इसमें पहला ऑप्शन वात रोधी वृक्षारोपण पट्टी यहाँ पे सही है, सही है इसके लिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर्टी फाइव की बात करेंगे तो यहाँ पे निम्नलिखित में से राजस्थान में कौन सी सिंचाई सबसे पुरानी मानी जाती है? तो यहाँ गंग नहर 1927 में इसका इन्वेंशन यहाँ पे किया गया था। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान का दक्षिणतम अक्षांश यहाँ पे क्या है? तो यहाँ पे तेईस डिग्री तीस यहाँ पे मिनट इसके लिए उत्तरी अक्षांश इसका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे हेरोन महोदय के द्वारा तृतीय पेनिसिलिन के रूप में किसे पहचाना गया? तो इसमें भी मेरे को कंफ्यूजन है, मेरे हिसाब से यहाँ पे मालपुरा करौली मैदान यहाँ पे राइट आंसर है इसका। 48 क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे जून जुलाई माह में कौन से जिले में सर्वाधिक धूल भरी आंधियां यहाँ पे चलती है? तो यहाँ पे राइट आंसर इसका जैसलमेर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान के नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर जिलों में मुख्य रूप से कौन सी मृदा यहाँ पे पाई जाती है? तो इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो बलुई मृदा, मरुस्थली मृदा यहाँ पे पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि लास्ट क्वेश्चन से राजस्थान जीके की बात करेंगे तो यहाँ पे नर्मदा योजना से राजस्थान का सर्वाधिक लाभान्वित जिला इनमें से कौन सा है? तो इसके राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे बाड़मेर जिला और जो जालौर जिला है वो इसके लाभान्वित है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में बाड़मेर दे रखा है तो आपका राइट ऑप्शन जो है वो यहाँ पे बाड़मेर हो जाएगा।
तो ये अपने पास में थी राजस्थान के द्वारा राजस्थान का जीके, जो कि हाल ही में अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा ग्रेड थर्ड लाइब्रेरियन का एग्जामिनेशन जो अभी करवाया गया है, उसकी यहाँ पे आंसर की मैंने इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस की। अगर किसी प्रकार के क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन लग रहा है, आंसर में कंफ्यूजन लग रहा है, तो आप दी गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे राइट आंसर को सजेस्ट कर सकते हैं। तो अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, अगर और हाँ मैं आपको बता दूँ, अभी तक आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन्स को बिल्कुल दबाना ना भूलें, क्योंकि हम लोग ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट इस वीडियोज़ के माध्यम से लाते रहते हैं। Thank you.